हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel PS digital education पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग TGT, PGT और LT के अकॉर्डिंग हिस्ट्री यानी कि इतिहास का Practice set नंबर दो हल करने वाले हैं। जैसा कि दोस्तों, हम लोग इससे पहले Practice set के माध्यम से हिस्ट्री को छोड़कर बाकी अन्य सब्जेक्टों की हम लोग जो है Practice कर रहे थे ऑनलाइन, लेकिन दोस्तों दो दिनों से हम लोग लाइव सेशन में नहीं जुड़ पा रहे हैं, जिसका मुख्य कारण है कि मेरे कुछ पर्सनल काम है। दोस्तों, हमारे चैनल पे अब कह सकते हैं कि हिस्ट्री यानी कि इतिहास का भी Practice set कराया जा रहा है। ये Practice set नंबर दो है दोस्तों, जो कि प्रीवियस ईयर के प्रश्नों को मैंने लिया है। ठीक है, तो कल से दोस्तों आप लोगों को जो है लाइव सेशन से जो जुड़ेंगे आप लोग और अपना जो आ, कह सकते हैं कि लाइव सेशन में हम लोग अपने Practice करते हैं उसी तरह से करते चलेंगे। हालाँकि ये जो है आज की वीडियो ये अपलोडेड फॉर्म में देखने को मिलेगी और ये हिस्ट्री का Practice set नंबर दो है, जो कि आपके प्रीवियस ईयर के सभी प्रश्न इसमें देखने को मिलेंगे। तो आइए प्रारंभ करते हैं और देखते हैं इतिहास का Practice set नंबर दो। दोस्तों, आप लोगों को मैं फिर से एक बार बता देना चाहता हूं क्योंकि आप लोगों का जो एग्ज़ाम का डेट है वह अभी अनाउंस नहीं हुआ है, इसके वजह से आप लोगों को दिन प्रतिदिन Practice करते रहना है। क्योंकि दोस्तों कभी ऐसा होता है कि जब हम बहुत दिनों के बाद किसी क्वेश्चन को देखते हैं, Practice छूट जाता है, तो आता हुआ भी क्वेश्चन हमसे गलत हो जाता है, जिससे कह सकते हैं एग्जाम में हमें काफ़ी कह सकते हैं नुकसान देखने को मिलता है हमारे लिए। ठीक है, तो आइए प्रारंभ करते हैं और रिवीजन के तौर पे हम लोग चलते हैं आज। तो 32 नंबर यानी 32 नंबर का प्रश्न है और बहुत ही अच्छा प्रश्न है। प्रश्न कह रहा है कि थियोसोफिकल सोसाइटी के किस साहसिक कार्य को जन साधारण की स्वीकृति एवं भरपूर समर्थन प्राप्त हुआ। तो थियोसोफिकल सोसाइटी का वह कौन सा साहसिक कार्य था जिससे जनता का कह सकते हैं उसको स्वीकार, जनता ने स्वीकार भी किया और उसे अपना समर्थन भी दिया। तो पहला दिया गया है रहस्यात्मक अनुभूति की वकालत, दूसरा कह रहा है हिंदू जरथुस्त्र और बौद्ध आदि प्राचीन ग्रंथों प्राचीन धर्मों के पुनरुत्थान और सुदृढ़ीकरण का समर्थन, तीसरा है कि मानव के सार्वभौमिक बंधुत्व को बढ़ावा, चौथा है भारत के युवकों की रक्षा। तो दोस्तों थियोसोफिकल सोसाइटी का जो कार्य था वह हिंदू, जरथुस्त्र और बौद्ध आदि प्राचीन धर्मों के पुनरुत्थान और सुदृढ़ीकरण का समर्थन, इसे जनता ने स्वीकार किया और अपना भरपूर समर्थन दिया। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 33 यानी कि 33 प्रश्न कह रहा है भारतीय जनता ने किस भारतीय जनता ने सॉरी दोस्तों भारतीय जनता से किसने कहा था। दोस्तों आपको यहाँ पे बताना कि जो भारतीय जनता थी उससे किसने यह कहा था कि तुम वीर बनो, साहसी बनो, हिम्मत करो, इस बात पर गर्व करो कि तुम एक भारतीय हो, प्रत्येक भारतीय मेरा भाई है। तो दोस्तों यह स्टेटमेंट किसके द्वारा दिया गया था? तो याद रखिएगा यह विवेकानंद के द्वारा दिया गया था, स्वामी विवेकानंद। अगला प्रश्न देखते हैं तो हम लोग क्वेश्चन नंबर 34 पे आते हैं। प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने अलीपुर षड्यंत्र कांड में फंसे अरविंद घोष का बड़ी कुशलता से बचाव किया था? तो याद रखिएगा दोस्तों बहुत ही अच्छा प्रश्न है थर्टी फोर का और राइट आंसर हो जाएगा चितरंजन दास। कौन? ऑप्शन ए। अगला प्रश्न देखेंगे हम लोग इसी क्रम में, तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है। प्रश्न देखिए कह रहा है कि महात्मा गांधी द्वारा स्थापित हरिजन संघ के संस्थापक संस्थापक अध्यक्ष कौन थे? तो महात्मा गांधी द्वारा जो स्थापित हरिजन संघ था उसके संस्थापक कौन थे? महादेव देसाई, घनश्याम दास बिड़ला, अमृतलाल ठक्कर या बी आर अंबेडकर. तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा घनश्याम दास बिड़ला, यानी कि ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर है आपके लिए थर्टी सिक्स प्रश्न कह रहा है कि महात्मा गांधी ने केवल एक बार कांग्रेस के किस वार्षिक अधिवेशन की अध्यक्षता की? तो आप लोगों को पता है कि महात्मा गांधी ने केवल एक बार ही कांग्रेस का जो वार्षिक अधिवेशन हुआ था उसकी अध्यक्षता की थी। तो वह कौन था दोस्तों? तो बेलगाम, जो कि 1924 में यह वार्षिक अधिवेशन हुआ था कांग्रेस का, इसी का गांधी जी ने अध्यक्षता की थी। क्वेश्चन नंबर है आपके लिए सैंतीस और प्रश्न करा है कि किसने हाथ से बुने हुए खादी के वस्त्र पहनकर शाही दरबार 1877 में भाग लिया था? तो याद रखिएगा दोस्तों गणेश वासुदेव जोशी, ठीक है, इन्होंने 1877 ईस्वी के शाही दरबार में, ठीक है, हाथ से बनी हुई विशुद्ध खादी की पोशाक को पहनकर उपस्थित हुए थे। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? गणेश वासुदेव जोशी। क्वेश्चन नंबर हम लोग देखते हैं अड़तीस, प्रश्न कह रहा है किस वायसराय को भारतीय राष्ट्रवाद का उत्प्रेरक कहा गया है? लॉर्ड कैनिंग को, लॉर्ड डलहौजी को, लॉर्ड कर्जन या लॉर्ड मिंटो को? याद रखिए दोस्तों यहाँ पे प्रश्न है कि किस वायसराय को भारतीय राष्ट्रवाद का उत्प्रेरक कहा गया है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का जो राइट आंसर बनेगा यहाँ पे आपका लॉर्ड कर्जन, ठीक है, लॉर्ड कर्जन, यानी कि ऑप्शन थर्ड इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी। क्वेश्चन है आपके लिए उनतालीस, प्रश्न कह रहा है कि महाराष्ट्र के एक समाज सुधारक जो लोकहितवादी उपनाम से प्रसिद्ध हैं, तो महाराष्ट्र के वह कौन समाज सुधारक हैं जिन्हें लोकहित लोकहितवादी उपनाम से जाना जाता है? तो दोस्तों ये हैं आपके गोपाल हरि देशमुख। कौन है? गोपाल हरि देशमुख, यानी कि ऑप्शन जो बनेगा आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। इसके और भी जो ऑप्शन है नीचे हैं, लेकिन हमारा आंसर दूसरा था। क्वेश्चन नंबर देखिए कह रहा है कि यह किसने कहा था कि राजनीतिक स्वतंत्रता राष्ट्र की प्राणवायु है? तो यह भी स्टेटमेंट है कि राजनीतिक स्वतंत्रता राष्ट्र की प्राणवायु है, किसके द्वारा यह कहा गया? बाल गंगाधर तिलक दिया है, अरविंद घोष, बिपिन चंद्र पाल या महात्मा गांधी। तो क्वेश्चन नंबर चालीस का जो राइट आंसर बनेगा अरविंद घोष। क्वेश्चन नंबर है आपके लिए इकतालीस, प्रश्न कह रहा है कि वह कौन सा सुल्तान था जो स्वयं को नायाब ए खुदाई या ईश्वर का प्रतिनिधि कहता था? इकतालीस का आंसर क्या हो सकता है दोस्तों? तो याद रखिएगा बलबन, ठीक है, बलबन जो था यह स्वयं को नायाब या खुदाई या ईश्वर का प्रतिनिधि मानता था। कौन? बलबन। अगले प्रश्न की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर बयालीस। एक बार मैं फिर से आप लोगों को बता देना चाहता हूं दोस्तों कि यदि किसी भी क्वेश्चन में आप लोगों को डाउट लगे कि इसका आंसर ये नहीं ये होना चाहिए, तो आप लोग कमेंट में आप लोग लिख सकते हैं ताकि मैं उसे दोबारा देख सकूँ। क्वेश्चन नंबर बयालीस कह रहा है कि तैमूर को सैयद वंश प्रतिनिधि खिज्र खां द्वारा स्थापित राजवंश क्यों कहा जाता है? दोस्तों तैमूर को सैयद वंश प्रतिनिधि खिज्र खां द्वारा जो स्थापित राजवंश क्यों कहा जाता है? तो याद रखिएगा दोस्तों, इसलिए कहा जाता है क्योंकि खिज्र खां पैगंबर का वंशज था। कौन था यह? खिज्र खां जो था यह पैगंबर का वंशज था, इसी कारण तैमूर को सैयद वंश प्रतिनिधि खिज्र खां द्वारा स्थापित राजवंश कहा जाता है। तो ऑप्शन जो बनेगा बी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्या होगा? बी। अगला प्रश्न देखिए, क्वेश्चन है आपके लिए तिरालीस प्रश्न करें, सल्तनत काल में उत्तराधिकार का क्या सामान्य नियम था? तो सल्तनत काल में उत्तराधिकार का सामान्य नियम क्या था दोस्तों? जन्म की वरीयता के आधार पर अग्र अग्रजाधिकार नियम के अनुसार या पूर्व सुल्तान द्वारा नामांकन या अमीरों के मंतव्य और गद्दी के लिए दावेदार व्यक्ति की अपनी शक्ति एवं क्षमता या योग्यता। तो दोस्तों यदि देखा जाए सल्तनत काल में उत्तराधिकार का सामान्य नियम क्या था, तो वह जो था दोस्तों अमीरों के मंतव्य और गद्दी के लिए दावेदार व्यक्ति की अपनी शक्ति एवं क्षमता की योग्यता। तो ऑप्शन जो बनेगा डी इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तिरालीस के लिए। क्वेश्चन है आपके लिए चौवालीस प्रश्न कह रहा है कि बरीद कौन थे? बरीद दोस्तों किसे कहा जाता था? तो दोस्तों बरीद जो होते थे वह गुप्तचर एवं सूचनाएँ एकत्रित करने वाले होते थे, यानी कि ऑप्शन जो बनेगा डी राइट आंसर हो जाएगा। बरीद ए मुमालिक, ठीक है, बरीद ए मुमालिक सल्तनत काल में सूचना एवं गुप्तचर विभाग का अध्यक्ष होता था। विभिन्न गुप्तचर संदेशवाहक एवं डाक चौकी इसी के अधीन होती थी दोस्तों। तो बरीद कौन होते थे? गुप्तचर एवं सूचना एकत्रित करने वाले लोग होते थे। अगला प्रश्न देखिए, क्वेश्चन है आपके लिए पैंतालीस प्रश्न है, सल्तनत कालीन केंद्रीय शासन व्यवस्था में सर्वोच्च एवं असाधारण पदासीन अधिकारी कौन था? तो वह कौन था दोस्तों? तो वह वजीर थे। कौन थे? वजीर। ऑप्शन जो बनेगा सी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों वजीर मुख्यतः वित्त विभाग का अधिकारी होता था, लेकिन वह सभी विभागों का मार्गदर्शन भी कर, कर सकता था। सुल्तान की अनुपस्थिति में वजीर ही शासन प्रबंध करता था, याद रखें। अगला प्रश्न है आपके लिए क्वेश्चन नंबर छियालीस प्रश्न कर रहा है, जहांगीर के शासनकाल में निम्नलिखित में से कौन से नवीन प्रांत का गठन किया था? तो दोस्तों वह जो नवीन प्रांत था वह उड़ीसा था। कौन सा? उड़ीसा था। अगले प्रश्न की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतालीस प्रश्न कह रहा है कि 500 से 2500 से कम की आ, कम की जात वाले मनसबदारों को क्या कहा जाता था? दोस्तों 500 से 2500 से कम की जात वाले मनसबदारों को क्या कहा जाता था? मनसबदार कहा जाता था, अमीर कहा जाता था, अमीर उम्दा या अमीर सॉरी उम्दा ये आजम कहा जाता था। तो दोस्तों उन्हें अमीर कहा जाता था। क्या कहा जाता था? अमीर कहा जाता था। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखेंगे हम लोग इसी क्रम में, तो ये है क्वेश्चन नंबर 48 प्रश्न करा कि मुगल नौसेना का नौसेनापति कौन होता था? तो दोस्तों मुगल नौसेना का नौसेनापति कौन होता था? तो वह जो होता था दोस्तों मीर ए बहर होता था। कौन? मीर ए बहर होता था। अगला प्रश्न है आपके लिए क्वेश्चन नंबर उनचास प्रश्न करा कि वेदों की ओर वापस चलो का आदर्श वाक्य किसने दिया? दोस्तों ये सामान्य प्रश्न है और इसका आंसर तो सभी को आना चाहिए, दयानंद सरस्वती। ठीक है, दयानंद सरस्वती। क्वेश्चन नंबर है आपके लिए ये पचास प्रश्न कह रहा है कि पूर्ण विकसित हड़प्पा सभ्यता लगभग कितनी शताब्दियों तक जीवित रही? पूर्ण विकसित जो हड़प्पा सभ्यता थी वह लगभग में आपको बताना है कितनी शताब्दियों तक जीवित थी। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा प्रश्न है, ये सात शताब्दियों तक जीवित थी। कौन? जो आपके पूर्ण जो विकसित हड़प्पा सभ्यता थी। क्वेश्चन है आपके लिए ये इक्यावन प्रश्न कह रहा है कि उपलब्ध प्रमाणों के आधार पर हड़प्पा सभ्यता ने मानव जाति को जो दो अस्थायी उपहार प्रदान किए थे, किए वे थे, तो कौन थे? गेहूँ और कपास की खेती या गणित और दशमलव प्रणाली का ज्ञान या ताम्र और कांस्य आगलन प्रौद्योगिकी या सोख्ते और मिट्टी के पाइप बनाना। तो दोस्तों यहाँ पे यदि देखा जाए तो आपका गणित और दशमलव प्रणाली का ज्ञान दोस्तों यही जो थे आपका ऑप्शन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर इक्यावन। तो दोस्तों यदि देखा जाए उपलब्ध प्रमाणों के आधार पर हड़प्पा सभ्यता ने दोस्तों मानव जाति को गणित और दशमलव प्रणाली का ज्ञान जो है यह उपहार में दिए हैं, ऑप्शन जो बनेगा बी। क्वेश्चन नंबर है आपके लिए ये बावन प्रश्न कह रहा है कि हड़प्पा के लोगों के सामान्य घरेलू बर्तन किससे बने होते थे? तो हड़प्पा के लोगों का सामान्य जो घरेलू बर्तन होते थे वह किस चीज़ के बने होते थे? बहुत ही आसान प्रश्न है और आप सभी लोग जानते हैं कि चीनी मिट्टी, जो चीनी मिट्टी होती है, चीन मतलब एक खाने वाली चीनी नहीं, वो एक मिट्टी होती है जो कि चीनी मिट्टी के नाम से जानी जाती है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, प्रश्न करा कि लोथल और चन्हू दड़ों का सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्योग क्या था? लोथल और चन्हू दड़ों का सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्योग की बात की जाए दोस्तों तो वह आपका मन का उत्पादन था। क्या था? मन का उत्पादन, यानी कि बी ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर हम लोग देखते हैं चौवन प्रश्न कह रहा है कि हड़प्पा कालीन नगरों पर कौन शासन करता था? कौन शासन करता था? जो हड़प्पा कालीन नगर होते थे दोस्तों, तो उस पर जो शासन करने वाले होते थे वह शासन व्यवस्था अज्ञात थी दोस्तों। ठीक है, वह जो शासन व्यवस्था थी उसके बारे में अभी जानकारी नहीं है, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों पर्याप्त साधनों के अभाव में सिंधु वासियों की राजनीतिक स्थिति के विषय में कोई विशेष जानकारी अभी तक नहीं मिली है, इसलिए कह सकते हैं कि अभी ये अज्ञात है। क्वेश्चन नंबर देखेंगे हम लोग, ये पचपन प्रश्न कह रहा है कि उत्तर वैदिक काल में आर्यों को भारतीय भूगोल के किस अंश की जानकारी नहीं थी? तो उत्तर काल में दोस्तों जो आर्य होते थे वह भारतीयों की किसकी जानकारी नहीं थी? दोनों दोनों समुद्रों की या हिमालय के विभिन्न पर्वत शिखरों की या कृष्णा नदी घाटी तक दक्षिण भारत की या संपूर्ण गंगा नदी घाटी की। तो इसका जो राइट आंसर बनेगा दोस्तों वह कृष्णा नदी घाटी तक दक्षिण भारत की इनका ज्ञान नहीं था। तो ऑप्शन जो बनेगा सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर हम लोग देखते हैं दोस्तों छप्पन प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से ग्रंथ वेदों या श्रुतियों के अंग नहीं थे। बहुत ही अच्छा प्रश्न है और यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा पुराण। ठीक है दोस्तों, पुराण जो ग्रंथ था, ठीक है, यहाँ पर वेदों और श्रुतियों के गंग इसमें जो है कह सकते हैं कि जो है नहीं थे। तो ऑप्शन जो बनेगा राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न क्या था कि निम्नलिखित में से कौन से ग्रंथ वेदों या श्रुतियों के अंग नहीं थे। तो दोस्तों यह जो थे पुराण नहीं थे। अगला प्रश्न देखिए, क्वेश्चन नंबर है आपके लिए संतावन प्रश्न कह रहा है कि युद्ध का प्रारंभ मनुष्यों के मस्तिष्क में होता है, किस ग्रंथ में उल्लिखित है। यानी कि युद्ध का जो प्रारंभ होता है यह मनुष्य के मस्तिष्क में ही होता है, यह किस ग्रंथ में उल्लिखित है दोस्तों? ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, मुंडक उपनिषद। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, आप लोग मुझे बताइएगा, ठीक है, कि क्या आंसर हो सकता है। मैं इससे रिलेटेड एक प्रश्न पूछूँगा। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर संतावन का यदि देखा जाए राइट आंसर, तो इसमें जो आपका ऑप्शन बन जाएगा मुंडक उपनिषद। ठीक है, क्या बनेगा? ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो युद्ध का आरंभ मनुष्यों के मस्तिष्क में होता है, यह जो है मुंडक उपनिषद में उल्लिखित देखने को मिलता है। ऑप्शन जो बनेगा डी राइट आंसर हो जाएगा। मुझे आप लोग कमेंट करके बताइएगा दोस्तों, हालांकि ये पॉलिटी का प्रश्न है, पॉलिटिकल साइंस का, कि युद्ध का प्रारंभ जो है, युद्ध का जो जन्म होता है मानव के मस्तिष्क में यह होता है, इसका प्रारंभ होता है, जन्म लेते हैं यदि मानव के मस्तिष्क में, यानी इस तरह से स्टेटमेंट है कि युद्ध जो है मानव के मस्तिष्क से लड़ा जाता है, यदि इसे मानव मानव मस्तिष्क में ही समाप्त कर दिया जाए तो युद्ध कभी नहीं लड़ा जाएगा। यह स्टेटमेंट किसका दोस्तों, आप लोग इसे कमेंट करके बताइएगा। बहुत ही अच्छा प्रश्न था। चलिए क्वेश्चन नंबर है आपके लिए अंठावन प्रश्न कह रहा है, प्रथम बौद्ध संगति का अध्यक्ष कौन था? थेरवयस, महाकश्यप, मोगली मोगलीपुत्तिश या वसुमित्र। तो अंठावन के दोस्तों प्रश्न बहुत ही अच्छा प्रश्न है और यहाँ पे आप लोग जो आंसर दे सकते हैं महाकश्यप, ठीक है, महाकश्यप राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो प्रथम बौद्ध संगीति जो दोस्तों की आपकी चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में आयोजित की गई थी दोस्तों, बिहार के राजगृह में। ठीक है, कहाँ पे? बिहार के राजगृह में अजातशत्रु के शासनकाल में, और जिसकी अध्यक्षता महाकश्यप ने की थी। अगला प्रश्न देखिए, क्वेश्चन है आपके लिए ये उनसठ प्रश्न कराया, बुद्ध के प्रवचनों का संकलन प्रसिद्ध धम्म पद निम्नलिखित में से किस ग्रंथ का अंग है? सूत पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक या दीर्घ निकाय। तो दोस्तों इसका यदि राइट आंसर देखा जाए तो सूत्र पिटक करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो याद रखिएगा बुद्ध के प्रवचनों का संकलन जो है प्रसिद्ध धम्मपद जो है वह सूत्र पिटक है, इसी ग्रंथ में है। ठीक है, तो ऑप्शन जो बनेगा ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है आपके लिए ये साठ प्रश्न कह रहा है कि प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान अश्वघोष किसके समकालीन थे? अशोक के थे, मिनांडर के थे, कनिष्क या हर्ष के? तो यहाँ पे यदि देखा जाए राइट आंसर तो कनिष्क थे, ठीक है, ऑप्शन जो बनेगा सी, कनिष्क कनिष्क थे, ठीक है, कौन? कनिष्क, ऑप्शन सी। तो दोस्तों प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान अश्वघोष कनिष्क के समकालीन थे। अश्वघोष जो थे कनिष्क के काल में संपन्न हुई चतुर्थ बौद्ध संगीति के उपाध्यक्ष थे। तो ऑप्शन जो बनेगा सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन है आपके लिए ये इकसठ प्रश्न करा कि मौर्य दरबार में मिस्र के राजा टालमी फिलाडेल्फस का दूत कौन था? बहुत ही अच्छा प्रश्न है और बहुत ही आसान प्रश्न है और इसका आंसर देखा जाए दोस्तों तो डाय डायोनिसियस था। कौन था? डायोनिसियस, यानी कि ऑप्शन ए इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Option A Dionysius. Question number हम लोग देखेंगे बासठ प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा पक्ष अशोक के धम्म का एक सैद्धांतिक पक्ष नहीं है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है और ये कॉन्सेप्ट बेस्ड प्रश्न है दोस्तों, ठीक है। जब तक आप लोग पढ़ेंगे नहीं अच्छे से तब तक इससे आसानी से आप लोग आंसर नहीं दे सकते हैं। तो इसका जो आंसर बनेगा पापों से भय, ठीक है। तो दोस्तों पापों से भय दोस्तों यह पक्ष जो है अशोक के धम्म का एक सैद्धांतिक पक्ष नहीं था। तो ऑप्शन जो बनेगा डी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं हम लोग आखिरी प्रश्न। प्रश्न कह रहा है कि अशोक के किस शिलालेख से युद्ध और हिंसा के कारण जनित उसके अंतर्मन की व्यथा प्रकट होती है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, धौली और जौगढ़, दूसरा है शाहबाजगढ़ी और सोपारा, तीसरा है मास्की और भाब्रू, चौथा है मानसेहरा और गिरनार। तो दोस्तों इसका राइट आंसर देखा जाए तो धौली और जौगढ़ राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जो कि हिस्ट्री का था, प्रीवियस ईयर के प्रश्न थे 2016 के, ठीक है। आ, ये हम लोगों ने पूरा कर लिया है, ठीक है, 2016 के सभी प्रश्नों को हिस्ट्री के, ठीक है। बाकी जो होंगे कल हम लोग जो है लाइव सेशन से जुड़ेंगे, ठीक है। सभी जो अब तक के पूछे गए हैं प्रश्न उनको रिवाइज करने के बाद मिक्स प्रश्नों की तरफ चलेंगे। तो यह वीडियो आप लोगों को कैसे लगी आप लोग जरूर से कमेंट करके बताइएगा। एक बार फिर से मैं आप लोगों को कहता हूं कि यदि किसी क्वेश्चन पर डाउट है तो आप लोग कमेंट करके जरूर से बताइएगा, ठीक है। वीडियो को पूरा देखने के लिए सभी लोगों को धन्यवाद। Thank you.